अगर आप यह task view इनेबल करते हो तो आप नीचे देख सकते एक task view यहाँ पर open है और जितने भी applications आपने open किये तो मैं यह पूरे icon left में लेना चाहता हूँ तो आपको same minus yes यहाँ पर आपका रहेगा seconds में time और 300 seconds time समदेंगे तो 300 seconds के बाद यह computer क्या होगा दोस्तो 11 खिडकियों की 11 खूबिया मैं आपके लिए लिक्या हूँ अरे कहना क्या चाहते हो समझ में नहीं है बताता हूँ Windows 11 की 11 ट्रिक्स मैं इस वीडियो में आपको बताने हो तो अगर आप एक computer user हो computer में smart बनना चाहते हो तो वीडियो एंड तक देखिए सीधी बात नोबक्वास चलिए यह वीडियो शुरू करते हैं खास ट्रिक्स नमबर वन मैं आपको बताने हो टास्क व्यू के बारे में अब यह टास्क व्यू क्या होता है सबसे पहले आपको टास्क व्यू इनावल करने के लिए उप्शन मिलेगा मैं आपको यह फोकस करके भी दिखा रहा हूँ अगर आप यह टास्क व्यू इनावल करते हो तो आप नीचे देख सकते एक टास्क व्यू यहापे open है और जितने भी applications आपने open किये उनकी यहाँ पर preview तो दिखते हैं साथ में यहाँ पर आप कितने desktop पर काम करें desktop 1 या फिर यहाँ से new desktop में ले सकता हूँ और desktop 2 पर जाकर दिखिए यहाँ पर हमने कुछ अभी open नहीं किया है यहाँ पर desktop 2 मतलब fresh desktop अगर हमें चाहिए जहाँ पर कुछ भी application नहीं तो हम यहाँ से ले सकते हैं या फिर यहाँ पर क्लिक करके हमारे फिर से desktop 1 पर मुह कर सकते हैं या नया open के or desktop यहाँ से बंद भी कर सकते हैं तो ऐसे आप task view का इस्तमाल कर सकते हैं तो टासबार में task view लाना है तो setting 1 को ध्यान से सीखना है तो यह थी tricks number 1 अब बढ़ते tricks number 2 की तरब तो अब setting number 2 में मैं आपको बताने हो लो कि यहाँ पर windows 11 इंस्टॉल है तो यहाँ पर यह center में आ चुके यह सारे के सारे icons लेकिन मुझे windows 10 के आदत पढ़ी है जो कि windows 10 में जो icons थे left side में थे start button वगरा left side में था तो मैं यह पूरे icon left में लेना चाहता हो तो आपको same screen पर आना है taskbar setting वाले screen पर कैसे आना है जो कि पहले setting में मैंने आपको बताया और इसमें आपको यहाँ पर एक option मिलेगा नीचे taskbar bios यहाँ पर आपको क्लिक करना है और जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पर देखिए taskbar alignment option है यहाँ पर आप जाकर इसे left करोगे तो यह left side में आ जाएगा तो यह एक interesting setting याद रखो यहाँ से left कर सकते यहाँ से center कर सकते राइट ट्रिक्स नमबर 2 हमने जान ली अब बढ़ते ट्रिक्स नमबर 3 की तरफ मैं आपको बताने आप प्रेजेंटेशन से related settings basically क्या है यह settings जैसे मैं आपको कुछ प्रेजेंट करना चाहता है या आप किसी का जूम करके दिखानी है तो windows और plus बटन दबाओगे तो यह जूम होगा लेकिन लेकिन एक मिनिट रुकिए मैं क्या बता रहा हूं windows प्लस से जूम तो हो रहा है windows माइनस से जूम आउट होता है लेकिन जहां विंडोस प्लस दबाओगे तो आपके सामनी यह डाइलव बॉक्स आता है मैगनिफायर का याद रखिए जैसे मैं इसे क्लोज कर रहा हूं विंडोस प्लस दबाता हूं यह देखिए आगया मैगनिफायर का डाइलव बॉक्स इसमें आपको जाना है सबसे पहले सेटिंग्स क्र descent डेख लो शवक्स अ क्ब्नव ज선द में क्राइला भाटई में आपको जुब बॉक्स पुर बढ़ा में तो मैं लेंस नहीं पूल स्क्रीन रखोंगा फूल स्क्रीन में देखिए कैसा फूल स्क्रीन हो चुका है क्योंकि यहां पर चीज यहां रखनी है कि जहां पेर मेरा माउस है वहाँ पे फोकॉस रो यह अंचेक करो यह सारे चेक रहते हैं जब आप Windows पहली बार इंस्टॉल कर ले तो यह सारे चेक रहते हैं इनको अंचेक रखना है आपको लगता है आपको आप नस्दीक बैटो लेकिन समझ लो यार आपकी बच्चों की प्रॉब्लम समझना सीखो अगर आप एक ट्यूटर हो तो तो दोस्तों अब बारी है ट्रीक्स नंबर फोर की चलिए शूकरते हैं अगर आप एकमपीटर में डेली काम करते हैं तो नाइट लाइट ओन कीजिए आप इविनिंग में तो नाइट लाइट ओन कि operations के एस से कंटिनियूसली क्योंकि नाइट लाइट मतलब क्या होता है कि नाइट वियू में आपके कंप्यूटर में जो ब्लू लाइट है न वो बंद हो जाती है तो यह देखे टर्न आप में करता हो या पर जादा कुछ फरक आपको नेजर नहीं आएगा स्क्रिन रेकॉर्डिंग में बिसीकली लेकिन टर्न आउन और टर्न आप करके आप देख सकते है या स्केडूल मतलब एक पर्टिकुलर हावस के लिए आप रख सकती कि शाम को साथ बजने के बाद auto-metically, आपके monitor की, जो light है, वो switch होनी चाहिए, मतलब night light में switch होना चाहिए, जो की blue light बंद हो जाती है, जाता स्याधा blue light यह आप इरेष्टिक होती है, तो आपके आखों के लिए softness रेता, याद रखिए, तो इसलिए night light के लिए आपके टाइमिंग दे सकते कि वह साथ बजे के बाद यह टर्न ओन हो जाए अप्टोमाटिकली तो यह भी ज़रूर यह सेटिंग करके रोको अपने कप्पीटर में अपने आखो का केर करने के लिए इसे ज़रूर की जी देखते ट्रिक्स नंबर 5 में हम क्या सीखने वाले उपर जाएगा ने तो नीच आएगा गृडड में ल generates अगर में यह भी हटा दू तो यह बीच में भी हा सकता है यह दिक्राइम स्क्राइब करना ऐसे व्डिए अगर आ देखना चाहतें इस इसकी नोटिपिकिशिशना मिलेगी अगर आप सब्सक्राइब क्लीक करके बेल application है जहाँ पर आपको घर बैटे-बैटे computer courses सीखने मिलेंगे जिया pre-recorded videos के साथ मैंने courses तयार किये हैं जहाँ पर सारी चीज़े मैंने basic to advance पढ़ाईए आप videos जितनी बार चाहिए उतनी बार देख सकते, repeated videos देख सकते, आप अपने time पर सीख सकते और आप video डाउनलोड करके भी देख सकते हैं अगर आपका net का issue है तो आप video डाउनलोड करके रखो और बाद में आराम से देखो और साथी में course completion certificate भी आपको मिलेगा और यह सारी चीज़े बहुत ही कम फीज में available है तो अभी जाकर check out करो फिलाल तो आगे बढ़ते हैं कौन सी है हमारे tricks no.6 आए स्क्रीन पर देखते हैं अब आपको control panel में दुबरा आना है और control panel में ही आपको मिलेगा mouse settings तो आपको mouse दूनना है यह मिला चूहा I mean to say mouse यहापे click करो माउस का जो left button है उसको right करना है तो यहापे click करो मतलब left यह देखे switch हो गया अब मैं right click करूँगा तो left button perform करेगा अब मुझे यहापे आकर light click करना पड़ेगा apply करने के लिए right और मैं left button click करूँगा तो यहाप खुट try करेगे तो पता चलेगा अब मैं दिखाने सकता लेकिन left button right में हो गया right button left में हो गया और धेर सारी mouse की यहापे settings भी है जिसके लिए एक already मैंने tutorial बनाया mouse settings जो कि आपको complete technology चैनल पर मिलेगा और यहाँ पे mouse का double click का speed जो की double click कितने fast से होना चाहिए slow मत रखो इसे slow करोगे तो आप slowly भी double click करोगे नेका भी और एक थोड़ी देर बा करना है तो बहुत fast करना पड़ेगा बहुत अभी भी नहीं हो रहा है बहुत fast बहुत fast तभी open होगा याद रखिए तो यह चीज नहीं करनी है यहापे बहुत fast भी नहीं रखना है बहुत slow भी नहीं रखना है medium रख देना इसे और इसमें यहापे pointers भी है pointer options भी है will भी है ले यही ती ट्रिक्स नमबर 6 अब बढ़ते यह ट्रिक्स नमबर 7 की तरब यहाप आपको कीबोर्ड भी मिलेगा control panel के अंदर ही कीबोर्ड मिलेगा कीबोर्ड में क्या है अभी यहापे repeat delay और repeat rate ऐसे डुपोर्ट आपशन है अभी repeat rate में तो पहला एक तो होगा लेकिन उसके बाद दूसरा जो आने वाला है उसे थोड़ा टाइम लगे और उसके बाद है क्योंकि मैंने लॉंग किया है मैं इसको इतना रखूंगा इसको थोड़ा सा हाँ इसको फास्टी रखो तो यह इसके सबसे रखो और कि एक करसर जो ब्लिंकी है न की बोर्ड का मतलब जो करसर हमारा ब्लिंक होता है टाइपिंग के लिए वर्ड चालू करने के बाद आपको पता ही इधिकर यह को रहा है तो यह जो करसर ना इससे अल्सके। है कि मेंदियों सब्लुण tha उसका 1 है उसका 1-3айтесь लुक्त अबढ़ एक। निचे मुझे डिस्क्रिपशन से ये कंटेन कापी करना है तो मुझे अलग अलग कंटेन कापी करने है और पेश्ट करने है नोटपेड में तो इसके लिए आप क्या कोरो सबसे पहले यह पेश्ट करों डेख सकते विंडो भी प्रेस करो। Windows भी प्रेस करती एक क्लीबोर्ड आ जाता है अब मैं क्या करता हूँ, सब्सक्राइब करने के बाद अगर मैं इसे notepad में paste करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे notepad स्टार्ट करूँगा, paste कर दिया अब इस content के बाद मैं दुबारा अभी यह content को copy कर लेता हूँ यह content, ctrl c copy, अब मैंने यहाँ पे इसे paste कर दिया notepad में चलो paste हो गया, copy paste, copy paste हो गया, right अब notepad के थुरी size कम कर देता हूँ अब यहाँ पे दोनों content आ चुके है, लेकिन मैं उपर वाला जो content है दुबारा नीचे रखना चाहता हूँ, तो मैं दुबारा copy नहीं करूँगा, मैं Windows V प्रेस करूँगा Windows V, तो यहाँ पे आप जितनी भी copy करोगे न items, यह clipboard में temporary store होगा यह clipboard है basically, याद रखिए, यह clipboard में temporary store होता है यहाँ से आप directly paste कर सकते, जैसे इसमें आये, Windows V प्रेस कर दिया आपने और यहाँ से आप चाहते कि यह sentence दुबारा चाहते, तो यह sentence दुबारा आगे Windows V प्रेस करोगे, यह sentence नीचे वाला दुबार आ जाए, तो यह देखिए, नीचे वाला दुबारा आगे आपका करसर नीचे रख दो, फिर आपको जो sentence जा पे चाहिए, Windows V प्रेस करके, आप उस sentence को यहाँ पे directly copy paste कर सकते हैं तो यह multiple copy paste करने के लिए कापी interesting है, Windows V, clipboard ट्रिक्स नमबर 8 तो हमने जान ली, आप बारी है, ट्रिक्स नमबर 9 की, स्क्रीन पे बढ़ते हैं इसमें हमें क्या करना है, बस यहाँ पे मैं start में जाओंगा, phone link सर्च करूंगा और phone link सर्च करने के बाद, हमारा जो भी phone है, वो हम यहाँ पे link कर सकते हैं मैंने already link किया है, यहाँ पे आपको कुछ photos भी दिखाए दे रहें मेरे mobile के अंदर की कुछ messages भी दिखाए देंगे, लेकिन मैं उसे blur करूंगा, important रहेंगे तो messages भी यहाँ पे आपको दिखाए देंगे, और आप recent जो call किये है, phone calls भी आपको आए या, आपने किये, वो भी यहाँ पे आपको दिखाए देंगे message दिखाए देंगे, photos दिखाए देंगे, सब कुछ आपको दिखाए देगा, लेकिन इसके लिए आपको phone को पहले connect करना पड़ेगा, तो करना क्या पड़ेगा, आपको phone link नाम से related एक Android app भी मिलेगा Play Store पे, जो कि Microsoft की तरफ से उसे भी आपको mobile में डाउनलोड करना पड़ेगा, और दोनों के उपर आपको same email ID से, Microsoft की email ID से login करना पड़ेगा, जब आप यहाँ पे आजाओगे phone link application पे, तो आपने phone link नहीं किया है, तो of course, आपको यहाँ पे link device नाम option आजाएगा, जैसे मेरे पास अब यह already एक link है, मैं link new device करता हूँ, तो यहाँ पे आपको इस तरह का pop-up आजाएगा, आपको Android select करना है, फिर I have a link, Android select करने के बाद आपको यहाँ एक login का pop-up आएगा, Microsoft का account login कीजिए, फिर उसके बाद आपको login करने के बाद, आपके app की उपर app भी install करना है, और यहाँ पे QR code आएगा, जो app से scan करने के लिए पूचा जाएगा, तो यह से आप scan करोगे, और कुछ permission अलोग करोगे, तो directly आपका phone link होगा, और आप यहाँ से भी call लगा सकते हैं, यहाँ से बात कर सकते हैं, messages पड़ सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, तो एक interesting tips है जरूर ट्राइ कर लेना, इसे phone link करना, और tricks no.9 के बाद, number आता है, tricks no.10 का, देखते हैं न, screen पे, इसमें अपने unwanted application इंस्टॉल करके रखें, तो उसे अनिस्टॉल करना है, तो आपको Windows R बटन दबा देना है, Windows R बटन दबाने के बाद, यहाँ पे control link देना है, देखे, control panel में आपको जाना है, control panel में आपे programs and features यह दिखाए देगा, control panel में programs and features में जाए, और जो application नहीं चाहिए, uninstall बटन, select कीजिए, आनिस्टॉल कीजिए, आपे डेर सारे application है, तो जो जरूरी नहीं वो ही delete कीजिए, जो जरूरी वो मट delete कीजिए, वो तो आप समझदार हो, और बार यह अब हमारी आखरी tricks, tricks number 11 स्क्रीन पर देखते हैं, last tips की तरब बढ़ते हैं, computer shutdown करना है, computer shutdown, तो हमें आता है, alt है, power button प्रेस करो, लेकिन computer एक घंटे के बाद shutdown करना है, तो यह tips मैंने पहले भी बताई थी, लेकिन जिनको नहीं पता हो, देख लो, आपको आना है run में, एक घंटे के बाद, automatic computer shutdown करना है, जैसे आप अपने TV को करते हैं, कि आप TV में कोई movie लगा है, लेकिन आपको लगता है, आपको लगता है, सोने वाले आप, आपको पता नहीं, TV बंद होना चाहिए, automatic एक घंटे के बाद, तो timer लगा दे, तो वैसे computer को timer लगा दो, run command में आपको क्या लिखना है, start run प्रेस करना है computer में, यहाँ पर run command का dialogue box आता है, start or R button, run command का dialogue box, shutdown space minus S, space minus, oh sorry, S करना है, S मतलब second, H मतलब hour, minus S space minus D, तो यह क्या होता है, minus S, यहाँ पर आपका रहेगा seconds में time, और 300 seconds time सम देंगे, तो 300 seconds के बाद यह computer क्या होगा, यहाँ पर right side में आपको एक message भी आएगा, कि भाई 5 minute के बाद, 300 seconds है ने, लगबग 5 minute, 5 minute के बाद यह computer बंद होगा, अगर आपको एक घंटे के बाद बंद करना है, तो 3600, जैसे आपने कुछ download के लिए रखा है, कि भाई एक घंटे के बाद computer आपको लोग आप होने वाला है, और अगर आप चाहते कि आप यह लोग आप कैंसल करना है, तो आप shutdown minus A दबा दो, मतलब है आप यह shutdown minus A लिखो, और यह लोग आप कैंसल हो जाएगा, shutdown space minus A, cancel हो जाएगा, तो कैसे लगा दोस्तों यह 11 खिड़कियों का 11 खुबी वाला वीडियो, Windows 11 का 11 ट्रिक्स वाले वीडियो, डेपिनिटली पसंद आयोगा, पसंद आयोगा तो like, share और comment कीजिए, साथ ही मैं ऐसे वीडियोज देखने के लिए चैनल को subscribe कीजिए, डिस्क्रिप्शन में हमारे application के लिए ज़रूर चेक आउट कीजिए, मैं मिलूँगा कुछ और interesting वीडियो के अंदर, तब तक लिए अपना खयाल रखिए, सीखते रहिए, लोगों को सीखाते रहिए, स्मार्ट बनिए, बाइ-बाइ!